नमस्कार दोफ्तों, स्वागत है आपके ही अपने यूटूब चैनल फेंटेसी क्रिकेट क्लैस में, आज हम बात करेंगे जो प्रो कबड़ी का मुकावला खेला जाएगा, जो की खेला जाएगा बैंगलूरो बुल्स और पुनेरी पलटनी के बीच में इसके बारे में, लेकिन यदि आप अभी तक हमारी चैनल पर नए हो, चैनल को सस्क्राइब कर लिजेगा और बैल आइकन प्रेस कर दिएगा, साथ में दोफ्तों, जो हमने आपके लिए 300 लाइक का टार्गेट दिया है न, वो आप जरूर पूरा करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, औ और दोस्तों, चैनल को सस्क्राइब किये बगर मत जाएगा, और जो भाई नए हैं, और हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं, वो हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाएगा, क्योंकि यहाँ पर आपके लिए फिरी के वबे मिले वाला है, आफ्टर स्टार टेलीग्राम चैनल पर मिले वाले हैं, तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज़रू जोइन कर लेजीगा, लिंक आपको टेलीग्राम की वीडियो को डिस्किप्शन में मिल जाएगी, या मैं फर्स्ट कमेंट में भी आपके लिए पिन कर दूँगा, उसके बाद दोस्तों, आ सबसे पहले आप देखिएगा यहाँ पर लुएस्ट एंट्रिफीस है, आप इससे कम एंट्रिफीस कहीं भी कोई चार्ज नहीं करेगा, लो कमपटीश हैं हैं दोस्तों, कमपटीशन भी इस पर काफी कम हैं, और एक से दो मिनिट में आपके लिए बैंक बिट्रो मिल जाना वो हमारा फिरी के बावे भी जोईन कर सकते हैं, इस पर हम आपके लिए फिरी के बावे भी दोस्तों प्रोवाइड कराती रहते हैं, टाइम टू टाइम, लेकिन दोस्तों यह सभी वेंट्रिफीस आपके लिए कम मिलेगे, तब डाउनलोड करकर आप राज बंटु 3 कोड रिफर कोड डालती हो तब, तो चलिए बात करेंगे, सबसे पहले हम पुनेरी पल्टन के डिफेंस के बारे में और अटेक रहेगा बैंगलूरू बुल्स का, बैंगलूरू बुल्स की जो रेडिंग होनी है न, 70% दोस्तों लेप रेडर हैं, और मातर 30% यहापर इनकी ही इंपोडेंट हैं, और यह दोस्तों, मुस्ट आप रेडिंग टीप की यह दोनों ही कर रहे हैं, हलांकि कर भी अच्छा रहे हैं, और इनका देखूगे आप और विकास कंडूला, यह तीन डेडर हैं, जो की 70% डेडिंग इस साइड से करने वाले हैं, और दोस्तों, अब नेक्चेन ऑफ डेफेंस कुण रहेगी, सोलो पिलियर रहेगा, सोलो पिलियर में आप देखोगे तो असलम इनामदार है, असलम इनामदार, नेक्चेन ऑफ डेफेंस रहेगी, वो अभी नेस नंदराजन, और अभी नेस नंदराजन के साथ सांके सावन रहेगे, और जो ल पेले भी कई बार बोल चुका हूँ कि जो सबसे खतरनाग डिफेंस है ना वो दोस्तो इसी टीम का है पुनेरी पलिटन का ही सबसे खतरनाग डिफेंस है तो इनके रेडर को बिल्कुल स्ट्रगल करना पड़ेगा इस बात को आप ध्यान में रखकर चलिएगा अब चुकि ए यह इलाका भीडबार बला इलाका है जिया दोफतो यहाँ पर लगबग सबसे ज़्यादा 70% रेडिंग होने वाली है तो इस सभी प्लियर इंपूडेंट हो जाती है साथ में ही मैंने बता या था दोफतो कभी कबार दोफतो यह इस पर डारेक्ट अटेक होता है जिया दोफतो तब लेट रेडर होँगी तो लेट कॉबर प्लियर पर डारेक्ट वस्तो अटेक होगा तो यह भी आपके लिए ज्यादा पॉिंट दे सकते हैं अब इसमें आप के लिए थोड़ी बहुत समझने लाइक बात है क्या है वो आपके लिए मैं बता देता हूँ फिर यहाँ पर blind portion का फायदा मिलेगा और दोस्तो ए दोनों की जो chain है वो काम भी बहुत अच्छा कर रही है तो यहाँ पर बिल्कुल definitely ए दोनों को दोनों important है और फिर second दोस्तो यदि माली जीगा कि radar यहाँ पर दोस्तो एक्ट्रा point लेने के लिए जाता है मतलब bonus point लेने के ल और tackle करने के chances 90% तक इनके बढ़ जाते हैं और इन्हे टेकल भी कर सकते हैं या दोस्तो लॉबी से भार भी ले जा सकते हैं और उसके बाद दोस्तो यदि इस पर attack करता है radar मतलब यहाँ पर दोस्तो रेडर आता है एक्ट्रा point लेने के लिए तो भी आपके लिए अटेक करने वाले हैं यहाँ पर इन पर radar पर attack करेंगे और radar को causes करेंगे दोस्तो इसते वहार करते हैं तो यह दोनों ही बहुत अच्छे player है और बिल्कुल आपके लिए टेकल भी करकर दे सकते हैं और मैंने सभी संभावित position इनकी समझा दी है आपके लिए क्या-क्या इनकी संभावित position रहने वाली है point देने की अब दोस्तो next chain of defense इसमें आपके लिए solo player रहेगा जो कि असलम इनामदार है और असलम इनामदार का man काम है दोस्तो रेडिंग करना इनका थोड़ा कमी आई थी रेडिंग में दोस्तो और भी पिलियर है उन्होंने रेडिंग की ती तो लेकिन पिलियर यह भी इंपूडेंट है और tackle करेंगे कम करेंगे तो इनके बारे में छोड़ दीजीगा अब देखो कि next chain of defense जो कि अभिनेस नंदराजन और सांकिस साव आई है यहां दोस्तो इस बात को आप ध्यान में रख कर चल सकते हैं तो काफी हाई माना के नहोंने अपने आपके लिए set कर रखें तो आप यहां पर देखो कि यहां से सीधी attack होने वाला है इन पर जो कि मैंने आपके लिए बताया था कभी left radar left cover पर अच्छा खासा attack करता है तो यहां पर सांकिस सावन को थोड़ी सी अपने खेल में improvement करना पड़ेगा अप एक ऐसे point देंगे माले जीगा कि radar क्या करता है दोस्तो इस side यहां पर यहां पर दोस्तो point लेने के लिए जाता है extra point लेने के लिए मतलब इस पर ज्यादा attack करता है तो radar यहां पर है और यह दो सकते हैं second यदि radar इस पर attack करता है मतलब यहां पर attack करता है तब इनके सबसे pass वाली chain है जियां दोस्तो सबसे pass वाली chain है और जल्दी से आकर इसके radar के सामने आके खड़े हो जाएंगी और फिर radar पर अब देखना होगा दोस्तो attack कितना करते हैं radar को पकड़ने के लिए और इनक जो last chain of defense है वो आपके लिए किस परकार से काम करने वाली है उसको और आप थोड़ा सा देख लीज़ीगा अब दोस्तो last chain of defense पर माली जिगा यहां से reader आया और क्या होता है कि reader जल्दी से आता है और bonus point करने के लिए hand touch point देने के लिए दोस्तो इस chain पर attack करता है इस chain पर attack तो अब आपके लिए क्या-क्या दूस्तो इस chain का काम रहेगा point देने का एक तो attack करेगा तब दूस्तों यह point देंगी second क्या होगा कि reader इस chain पर attack करता है मतलब यहां पर जाता है reader point लेने के लिए तब यह दोनों दूस्तों जी यहां दूस्तों बिल्कुल ऐसे आकर यहां पर जैसे ही इने मौका मिलेगा और इने लोबी से भार कर सकते रेडर को तो उच इस तरीके से एक point देने बाले हैं दूस्तों left reader के सामने इनका defense system आप देखोगे आप right reader के सामने इनका defense system किस तरीके से काम करेगा अब दूस्तों जो इसमें सबसे important player है ना साधलू साधलू यहा अब ध्यान में रखकर चलिएगा अब देखोगे आप जो इस side से radar radar है ना इनके सामने आकास सिंदे और आकास सिंदे के साथ रहेंगे साधलू यहां मुहित गोयट की रहेंगी और मुहित गोयट के साथ गोरब खत्री इसमें इस दोस्तों याद रखेगा साधलू important है चाह सभी के सामने साधलू important आपके लिए हो जाएंगे आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर आपके लिए ए रेडर रेड डालने बाले है रेडर रेड यहाँ पर रेड डालेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले साधलू से इनका सामना होगा और साधलू से सामना होगा तो साध ज़्यादा पॉइंट देने वाले है और इस साइड भी दोस्त अधार और मैंने समझाऑ ही दिए क्या इसiete bene को यहाद धक्यलता आ यहां तो लोबी से भाहर कर सकते हैं यहां कर सकते हैं और इसके सामने दोस्तो बिलकुल यहाँ पर आएंगे यदि इस corner पर अटेक होता है यहाँ पर ज्यादा अटेक होता है तो सादलू यहाँ पर आ कर दोस्तो इस radar को capture कर लेगे जिया दोस्तो सादलू का बिलकुल यह काम रहेगा और मेरे इसाब से सबसे important player इस match के आपके लिए साधलू ही रहने वाले हैं। अगला player असलम लामदार जो कि कुछ ज़्यादा नहीं करेगा, फिर आप देखो कि अभिनेस नंदराजन और दोस्तो सांकेत सावन की आपके लिए next chain रहेगी। इतना अच्छा इन में सांके सावन नहीं खेल रहा है, जितना अच्छा इनकी पूरी team खेल रही है। क्योंकि इस corner पर सादलू है, वो ज़्यादा किसी player को भी मौका नहीं देते दोस्तों और इन्हें भी साय देना advance खेलने का मौका ना दे, तो चलिए बात करेंगे, अब हम दोस्तों यहाँ पर पुनेरी पल्टन के attack के बारे में और बैंगलूरू के defense के बारे में, पुनेरी 50% आप इनका attack मान सकते हो, तो सबसे पहले आप यहाँ पर देखिएगा, तो सुसीन और सौरब नंदाल, जो first chain of defense रहेगी, सुसीन और सौरब नंदाल रहेंगे, इस मैं से सुसीन दोस्तों काफी सांदार player हैं और important player हो जाते हैं, हाला कि तब आप पुनेरी पल्टन के सामन कोई team होती है, तो radar तो दोस्तों आप याद रखकर चलिएगा, इस बात को मान कर चलिएगा, बिल्कुल फुक फुक कर उन्हें कदम रखेगा, और उन्हें फुक फुक कर कदम रखकर ही लीजीगा, फिर आप अगला देखोगे, आप दोस्तों आक्षित रहेंगे, अक्षि रंसिंग के साथ chain बनाकर, जियां दोस्तों, A out हो जाते थे, तो रंसिंग के साथ chain बनाकर, कापी प्लेयरों को लोबी से भार किया, और भहुत सांदा प्लेयर प्लेयर प्रफमेंशन होने किया, बिल्कुल सुर्जीत आपके लिए बुडेन प्लेयर हैं, और जो last chain of defense रहें तो यहां पर असलाम इनामदार, आकास सिंदे और आदित सिंदे आपके लिए रेडर हैं, यहां पर आएंगे दोस्तों, असलाम इनामदार इतनी एजी रेडर नहीं है, कि इन्हें कोई भी आउट कर सके, अब यहां पर देखोगे, सौरब नंदाल और सुसीन की तरफ से ज यहां पर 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 रेडर के सामने खड़े मिलेंगे, और रेडर को यहां पर रेडर को यह टैकल कर सकते हैं, और नेक्स्ट जो लाश्ट रहेगा ना, इनके सामने यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां प काबले में सुजीत सिंग ने रेडर को यहां पर आउट किया था यदि आप मैच देखते होगे न तो आपको सब समझ में आ जाएगा लोबी से भार कर दीता है कई वार लोबी से भार किया था तो आपके लिए कुछ इस तरीके से भी यह पॉइंट दे सकते हैं और फिर आप लिए रेडिंग काफी ज्यादा इंपूडेंट करने वाली है तो आप इने छोड़ दीजेगा आप सुर्जीत और सुर्जीत के साथ रहेंगे प्रतीक इस मैं से सुर्जीत काफी इंपूडेंट है बहुत ज्यादा अटेक करते हैं अब रेडर इस साइड से आने वाला है तो इन पर अटेक तो होने बाला है यहाँ पर दोस्तो ए भी पीछे नहीं हटते और काफी ज्यादा एडवांस खिलते हैं और अटेक करते हैं अब सेकंड दोस्तो क्या करेंगे इस साइड यदि रेडर जाता है यहाँ पर रेडर जाता है तो यहाँ तो दोस्तो रेडर को स सामने ये खड़ी मिलेंगे अब दो ही तरीके इनके फिर रहेंगे आम तोर पर एक तरीका रहता लेकर इनके दो तरीके रहेंगे या तो लॉबी से भार करना या फर रेडर को यहीं पर टैकल करना तो दोस्तो इस तरीके से कुछ यह पॉइंट दे सकते हैं इसमें सुर्जीत काफी ज्यादा important है इस बात को आप थोड़ा सा धियान में रखकर चल लीजीगा अब दोस्तों देखो कि last chain of defense के सामने इनका system कैसे काम करेगा अब माली जी का raider इस side से raider करेगा और इनके सामने raider करने के लिए आएगा अब दोस्तों डारेक्ट खिलकर इसमें रंसिंग बिल इस पर जाता है इस chain के आगे जाता है और इसको अंदर धके लिए कोईसिस करता है तो यहाँ पर raider को आकर यह tackle भी कर सकते हैं और lobby से भार भी कर सकते हैं सेकेंड दोस्तों यहाँ पर raider इदी point लेने के लिए जाता है तब भी आपके लिए जो सबसे pass बाली chain है यही है इसमें रंसिंग और रंसिंग के साथ दोस्तों जो player हैं हमारे मानू यह दोनों ही इसके सामने खड़ी मिलेंगे और यहाँ पर भी आपके लिए point दे सकते हैं और थोड़ा यहाँ एडबांस खिलेंगे न दोस्तों तब भी यह reader को यहाँ पर आकर tackle कर सकते हैं तो इस chain में आपके लिए दोस्तों काफी important है रंसिंग और इस बाली chain में आपके लिए सुरजित सिंग कभी कभी क्या होता है आउट होते हैं तो ए दोनों ही मिलकर अपनी chain बना लेते हैं आप देखो कि लगबख 40% रेडिंग दोस्तों इस corner पर होने वाले है बनलाब left corner पर होगी जो कि right radar डालेगे तो सबसे पहले आप देखिएगा मानू और मानू के साथ रहेंगे दोस्तों हमारे रंसिंग रंसिंग मैंने बता दिया चिक चिक कर बोलना हूं का हमारे अक्षित रहेंगे और जो next chain of defense रहेंगी वो प्रतीक और सुर्जीत की रहेंगी इसमें सुर्जीत काफी important में ले रहें और जो last chain of defense रहेंगे वो सुसील और सुसील के साथ रहेंगे दोस्तों सौरब नंदाल कुछ ऐसा दोस्तों scenario बनने वाला है आप देखो कि radar यहा पास blind portion का फायदा मिलने वाला है और इनके साथ मानू रहने वाले हैं तो बिल्कुल एक अटेक करने वाले हैं और radar को यहाँ पर टेकल करेंगे फिर दोस्तों रंसिंग तो मैंने बताए कि important player है ही है यहाँ पर यदि माली जी अक्षित तो ज्यादा आटेक नहीं करेंगे सि यहाँ पर radar को block कर देंगे और last chain के सामने यहाँ पर आता है radar point लेने के लिए तो यहाँ पर दोस्तों यह वाली chain कर सकती है तो कुछ इस तरीके से इनका दोस्तों first chain काम करेंगी अब अगली chain यहाँ आप देखोगी ना अगली chain मैंने आपके लिए बताई थी कि इसमें सुर जो right radar होता right cover के सामने खेलता है और left radar होता है left cover के सामने खेलता है तो कुछ ऐसा खेलेगा लेकिन आप यहाँ पर देखिएगा यहाँ पर इनके सामने बिल्कुल rating होने बाली है और rating होगी तो दोस्तों यहाँ पर इनके सामने बिल्कुल rating होने बाली है और rating होगी तो दोस् इसले मुकाबले में कई रिडर को भार भी इन्हों ने किया ता एक काम रहेगा और फिर देखो देखोंगे आप दोस्तो अगला यादि इस चैन पर अटेक करने के लिए आता है मतलब यहाँ पर तो सबसे पास बाले रंसींगी हैं सुर्जित सींगी हैं तो सुर्जित सींगी यहाँ पर भी आप इन्हें टेकल कर सकते हैं मतलब यहाँ पर खड़े मिलेंगे या तो दोस्तो इन्हें टेकल कर लेंगी रिडर को या फिर दोस्तो यह धक्का मार कर लोवी से भार कर देंगे तो कुछ ए पॉइंट बनेंगे दोस्तो इनके पॉइंट देने के लिए अब आप जो last chain of defense रहने पाली है, सबसे पहले तो यदि ये नहीं point देना है, तो थोड़ा advance खिलना पड़ेगा, क्योंकि यहां माली जी का लगबक 40% होगी इस corner rating, तो advance खिलेंगे, advance खिलने के अलावा सुसील और सौरब, दोस्तो इतने खतरनाक player नहीं है, जितरी की सुर्जी तोर लेकिन दोस्तो इस corner पर attack होगा, तो यहां पर पहुंचेंगे, अब एक बात मैं आपके लिए समझा दू, कोई भी आपके लिए YouTuber या कोई भी नहीं समझाएगा, यहां पर माली जी का यहां पर attack होता है, तो A radar खड़ाडा रहता है, इस A वाली chain यहां पर खड़ी रहती है, और जो A वाली chain होती है न, वो यहां पर खड़ी गएती है, अब radar यहां पर थोड़ी कलती करता है, माली जील्दी जेग ए違या चैन radar को tackle नहीं करती, तो A वाली chain radar पर attack करती है, radar यहां पर बापेस जाता है न, बीच वाली line के तरफ, तो यहाप attack करती है, और radar को यहां तो lobby स ब्लॉक कर देते हैं और फिर आपके लिए पॉइंटे दे सकते हैं अब अठेक पर डेपेंड करेगा दोस्तों कितना अठेक होता है अब दोस्तों मैंने आपके लिए एक कॉंबिनेशन डेड़ी किया है वो आप कॉंबिनेशन देख लीज़ेगा लेकिन जो फानल टीम लाजन है मुहम्मद रिजा सादल हुए है फिर दोस्तों असलाम इनामदार दोस्तों मेरे पास थोड़ी सी कैनेट की इसू आ रही थी इसलिए मैंने इने ट्राइ किया है और फिर आप देखोगे दोस्तों यहां पर गो एक कुमेंट राइक किया है लेकिन याद रखेगा क टेलिड़ मैंनेज करते हुए फानल टीम आपके लिए मैं टेलीग्राम पर अपडेट कर दूँगा तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल जरू जोइन कर सकते हैं लिंक आपको टेलीग्राम की वीडियो की डिस्किप्शन में मिल जाएगी वीडियो अच्छी लगी हो तो एक वीडियो में